आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लेवल ट्रांसफ़र के बारे में, साथ ही साथ डिफरेंशियल लेवलिंग क्या होता है और इसके साथ साथ आपका जो फ्लाई लेवलिंग होता है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं engineer AMARENDRA Bharti, corporate trainer और आपके लिए Civil Guruji. आज की जो ये वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि लेवल को ट्रांसफ़र क्यों किया जाता है, आखिर इसकी ज़रूरत को सबसे पहले मुझे समझना पड़ेगा। अभी जैसे है, जैसे आपको दिख रहा होगा सामने यहाँ हमारे पास एक रोड है और इस रोड का हमें ना कुछ ना कुछ आरएल हमें पता रहता है कि हाँ इसका आरएल है। और इस रोड के बाजू में अगर मैं घर बना रहा हूँ, जैसे यहाँ पे अगर प्रपोज्ड साइट होगा हमारा, तो इस साइट में अगर मैं घर बनाने वाला हूँ तो इसका घर का ना कुछ प्लिंथ लेवल रहता है। तो अब वो मुझे डिसाइड करना पड़ता है कि प्लिंथ लेवल की हाइट कैसे रखनी है। तो मैक्सिमम क्या होता है कि हमारा जो रोड लेवल होता है, उस रोड लेवल से हम लोग डिसाइड करते हैं कि हमारा जो घर होगा, घर का प्लिंथ लेवल कितना होगा। तो जैसे नॉर्मली हम लोग 900 mm तक लेते हैं, जैसे यहाँ से मुझे 900 mm की हाइट पे अपना प्लिंथ लेवल रखना होगा, तो ये चीज़ कैसे डिसाइड होगा, मतलब यहाँ का आरएल हमें पता होगा और साथ ही साथ यही आरएल को हमें ट्रांसफ़र करना होगा। अगर मुझे वहाँ की आरएल पता चल गई तो उस बेसिस पे मैं क्या कर सकता हूँ, उसकी हाइट को मैं मेंटेन कर सकता हूँ। तो इसी चीज़ को हम लोग जब ट्रांसफ़र करते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं लेवल को ट्रांसफ़र करना। अब ये जो लेवल ट्रांसफ़र किया जाता है वो आप वाटर लेवल पाइप की हेल्प से भी कर सकते हो, या फिर आपके पास अगर ऑटो लेवल मशीन है तो उस मशीन से भी आप कर सकते हो आसानी से। तो अब ऑटो लेवल मशीन से जो हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं, अब इसको ट्रांसफ़र हम लोग ना डिफरेंशियल मेथड से भी कर सकते हैं या फिर आप फ्लाई लेवलिंग पे भी आप कर सकते हो। अब फ्लाई लेवलिंग का केस कहाँ पे आता है कि वैसे जगह पे जहाँ पे कि आपको इंस्ट्रूमेंट बार बार चेंज करना पड़ता होगा। अब ऐसा केस कहाँ पे आता है, ऐसा केस आता है नॉर्मली जब आप पहाड़ पे करते हो या फिर जब आप गहराई पे जाते हो, तो उसमें क्या होता है, मशीन सेट करके आप एक बार से रीडिंग ले सकते हो, दोबारा रीडिंग आपको स्टाफ नहीं दिखती थी। उस केस में हम लोग क्या करते हैं, प्रोफाइल लेवलिंग करते हैं। साथ ही साथ जहाँ पे डिफरेंशियल लेवलिंग की बात करें तो डिफरेंशियल लेवलिंग का क्या केस आता है कि आप मशीन एक ही जगह पे सेट करके रखते हो और एक ही जगह से आप बहुत जगह पे आप क्या कर सकते हो, रीडिंग्स ले सकते हो। मतलब आपकी बैक साइड होगी और उसके बाद आपकी इंटरमीडिएट साइट्स बहुत सारी होंगी, तो ये आपका डिफरेंशियल लेवलिंग का केस हो जाता है। तो आप इन दोनों की हेल्प से आप क्या कर सकते हो, लेवल को आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ फ्लाई लेवलिंग की हेल्प से हम लोग किस तरीके से लेवल को ट्रांसफ़र करते हैं। तो फ्लाई लेवलिंग का क्या केस होता है कि सबसे पहले आप क्या करते हो, एक जगह पे मशीन को सेट करते हो और पहला जो आप स्टाफ रखते हो वो ऐसी जगह पे रखते हो जहाँ के कि आपका आरएल पता हो। मतलब ऐसा पॉइंट जिसका हमें आरएल पता होता है उसको हम लोग बेंचमार्क बोलते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, जो अपना स्टाफ है उस स्टाफ को हम लोग बेंचमार्क पे रखते हैं और बेंचमार्क पे रखने के बाद आपने जो मशीन सेट किया हुआ है उस मशीन से हम लोग रीडिंग लेते हैं और वो रीडिंग क्या कहलाती है हमारी बीएस। पहली रीडिंग क्या होगी, बीएस हो गई, और आपका मशीन सेम ही जगह पे रहेगा, एक ही पोजीशन पे, और आपका अब क्या होगा, स्टाफ उठ के जाएगा दूसरे जगह पे जहाँ पे मुझे कि वहाँ का आरएल चाहिए होगा। तो हम लोग स्टाफ दूसरे जगह पे ले जाते हैं और मशीन वहीं पे रहती है, बस मूवमेंट करते हैं और वहाँ की हम लोग रीडिंग लेते हैं।
तो इस तरीके से मतलब आपका क्या हो गया, पहला आपने जो रीडिंग लिया वो आपका क्या हो गया, बीएस हो गया, और जो आप जो दूसरी रीडिंग ली मतलब वो आपका लास्ट रीडिंग है वो आपका हो गया फोर साइड। इसमें आपके क्या होंगे, इंटरमीडिएट साइड्स बिल्कुल नहीं आएंगे। उसके बाद क्या होगा, आप सेकेंड पोजीशन पे जहाँ पे रखे हो, फोर साइड लिए हो, उसी पोजीशन पे आपका स्टाफ बना हुआ रहेगा और आपका मशीन चेंज होगा, मशीन उठ के जाएगा दूसरी जगह पे, और जिस पोजीशन पे आपने अब क्या किया था, स्टाफ सेट किया था, उसी पोजीशन पे आप दूसरे जगह मशीन सेट करके आप क्या करते हो, आप बीएस लेते हो। तो इस तरीके से आप परफॉर्म करते हो फ्लाई लेवलिंग। और फ्लाई लेवलिंग की हेल्प से आप क्या कर सकते हो, लेवल को आसानी से आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। और इसके बाद जब आप इसका कैलकुलेशन करते हो तो कैलकुलेशन भी आप दो मेथड से कर सकते हो। एक तो आपका एच आई मेथड होगा जिसको कि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड बोलते हैं, और दूसरा जो है आपका राइज एंड फॉल मेथड। तो इन दोनों मेथड की हेल्प से आप हर एक चीज़ को कैलकुलेट कर सकते हो और जिस भी पॉइंट का आपको आरएल चाहिए होगा वो आरएल आप डिफाइन कर सकते हो। और ये करके आप क्या कर सकते हो, आप अपना लेवल भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। ऐसे ही टेक्निकल इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।